Hello everyone, welcome to my YouTube channel FixPro School. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे डिस्प्ले सेक्शन के बारे में कि डिस्प्ले सेक्शन में कैसे स्टेप बाय स्टेप आप प्रॉब्लम को फाइंड करेंगे, कैसे ट्रेसिंग करेंगे, रिपेयर करेंगे, इसके बारे में आज का ये वीडियो है। इस वीडियो को आप कंटिन्यू देखें, डिस्प्ले सेक्शन से रिलेटेड काफ़ी सारे आपके डाउट्स क्लियर होंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दो पेज खुले हैं, एक है एलसीडी और एक है lcd light, फिर इसके बाद स्कीमेटिक और लेआउट का। सबसे पहले जब आपके पास प्रॉब्लम आती है बनने के लिए, चाहे वो नो ग्राफिक हो या नो लाइट हो या नो ग्राफिक नो लाइट, दोनों ही दिक्कत हो, तो ऐसी कंडीशन में आपको कैसे ट्रेसिंग करनी है, शुरू करनी है, इसके बारे में इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। और इससे पहले आप सभी के लिए एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन, अगर आप डिटेल में मोबाइल रिपेयर सीखना चाहते हैं, मतलब ऊपरी तौर पे, तो आपको यूट्यूब पे सारे वीडियो मिलेंगे। लेकिन अगर आप डिटेल में सीखना चाहते हो, 30 से 40 दिन का कंप्लीट कोर्स होगा, हर दिन कम से कम दो घंटे की क्लास होती है और ये 30 से 40 दिन का कोर्स होता है। कोर्स की फ़ीस है मात्र वन ट्रिपल नाइन, यानी कि मात्र दो हज़ार रुपये। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो एक जुलाई से हमारा new batch शुरू होगा और सीट लिमिटेड है। अगर आप इस वीडियो को एक जुलाई से पहले देख रहे हैं तो आप जितना जल्दी हो सके ज्वाइन करें अगर आपको ज्वाइन करना है तो, या फिर कोई भी आपकी क्वेरीज है या फिर आपको सिलेबस के बारे में जानना है तो भी आप मुझे इसमें मैसेज करें, सिलेबस मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा जो भी होगा, ठीक है। और जो भी आपके सवाल हैं वो पूछ सकते हैं। एक जुलाई के बाद देख रहे हैं तो पंद्रह जुलाई को भी new batch शुरू होगा। ओके, अभी यहाँ पे हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको देखना है एलसीडी वाला पेज, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगा 1.8। 1.8 की लाइन सबसे पहले आपको चेक करनी है। यहाँ पे ये है 1.8 की लाइन, सबसे पहले आप यही चेक करोगे, क्योंकि 1.8 की लाइन जब डिस्प्ले में जाती है तो उसके बाद ही ये LCM ID 0 ID 1 का आउटपुट डिस्प्ले आपके लॉजिक बोर्ड को देता है, ठीक है। तो ये तीन लाइन आपको सबसे पहले चेक करनी है। अगर ये तीन लाइन एक्टिव होगी, ठीक है, इसमें कोई डिफेक्ट नहीं होगा, तो ही आपको आगे बढ़ना है। इसके बाद आरएसटी की लाइन चेक करेंगे, यहाँ पे भी आपको 1.8 वोल्टेज मिलेगा, यह यूनिवर्सल है मोबाइल फ़ोन के अंदर, ठीक है। इसके बाद TE transmission error, sorry tearing effect, इसका फुल फॉर्म होता है टीयरिंग इफेक्ट। और यहाँ पे है V D I S P M V D I S P P, इसका मतलब है ये पी वाला जो है ये VSP है और ये है VSN, voltage supply negative, voltage supply positive. कई जगह पे इसको जो हमारा माइनस वोल्टेज है इसको काफ़ी सारी जगह में VSS भी लिखा होता है और काफ़ी सारी जगह में आपको VSN, V, VSN, VSS और VEE लिखा हुआ मिल सकता है। कंफ्यूज नहीं होना है कि अलग-अलग नाम है, आप जो वीडियो में सुन रहे हो उसको नोट भी कर सकते हो। और यहाँ पे जो P है यानी कि पॉजिटिव, VSP, VDD या VCC, ये तीन प्रकार के इसके नाम हो सकते हैं। और यहाँ पे एक तो लिखा ही है VDISPP out, okay. तो ये है ग्राफिक का वोल्टेज। अब आप ये सोचेंगे यहाँ पे वोल्टेज नहीं लिखा तो कैसे चेक करें कि कितना वोल्टेज होगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जितना माइनस वोल्टेज होगा उतना ही पॉजिटिव होगा, या जितना पॉजिटिव होगा उतना ही माइनस होगा। मान लेते हैं माइनस फाइव है तो माइनस फाइव होगा तो प्लस फाइव भी होगा, अगर माइनस सिक्स है तो प्लस सिक्स होगा। तो ये दोनों सेम होता है, बस साइन चेंज हो जाता है माइनस प्लस का। अब इतनी चीज़ें अगर सही हैं तो आपको जाना है lcd light के पेज में। और अगर ये सोचेंगे कि ये मीपी की लाइन को कैसे चेक करें, तो सिंपल सी बात है, मीपी की लाइन में जितना एक पिन पे रीडिंग आ रही है, मान लेते हैं ये 39 नंबर, ये पूरे मीपी की लाइन है यहाँ तक, जितना यहाँ रीडिंग आएगा रिवर्स और फॉरवर्ड में उतना ही सब में ही आएगा, रिवर्स और फॉरवर्ड में। अगर चेंज हुआ रीडिंग का तो यहाँ पे दिक्कत है, ठीक है, यहाँ पे दिक्कत है। अगर आपको इसके बाद नहीं समझ आएगा कि क्या काम करें कैसे करें, यहाँ पे रीडिंग तो आपने देख लिया कि रिवर्स में सभी में 315 के आसपास रीडिंग आ रही और फॉरवर्ड में 1500 के आसपास रीडिंग है, लेकिन किसी एक पैड पे, किसी एक लाइन पे 700 रीडिंग आ रही फॉरवर्ड में। अब ये हो गई प्रॉब्लम फाइंड। इसके बाद आपको क्या करना है, आप अपने जो सीनियर हैं उनसे पूछ सकते हैं, अपने जो टीचर हैं उनसे पूछ सकते हैं। अगर रिप्लाई नहीं मिल रहा तो आप नीचे दिए हुए इस नंबर पे मुझे भी मैसेज कर सकते हैं अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम फाइंड होती है तो। ये मत पूछना कि इसमें क्या करूँ, ये वीडियो इसलिए बनाया जा रहा है ताकि आपको एक डायरेक्शन मिले कि आपको काम कैसे करना है। अब आप प्रॉब्लम अगर फाइंड कर लिए, अगर आप समझ गए कि यहाँ पे दिक्कत मिली है, अब नेक्स्ट मेरा स्टेप क्या होगा। अगर इसमें कंफ्यूजन है या फिर लग रहा है कि अभी सीपीयू रिवॉल्व करूँ या पहले पूछ लूँ, ठीक है, तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है, इसके बाद आगे बढ़ेंगे।
ये हुआ प्राइमरी चेक, क्योंकि यहाँ पे प्राइमरी चेक जो आप कर रहे हैं ये पूरे कनेक्टर को चेक कर रहे हैं। अब आते हैं दूसरे तरफ। V R E G L E D A सोलह नंबर की पिन में एनोड की लाइन आती है और ये C A B C, C A B C की लाइन यानी कि पी डब्ल्यू एम की लाइन। पी डब्ल्यू एम की लाइन को मल्टीमीटर से कैसे चेक करना है ये हम आपको बताएंगे क्लास में। मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि आप किसी भी इंस्टीट्यूट में चले जाओ, पी डब्ल्यू एम की लाइन मल्टीमीटर से प्रॉपर कैसे चेक करना है आपको कोई भी नहीं बताने वाला। भले आप पचास हज़ार रुपये भी फीस दे दो, वो डी एस ओ में ज़रूर बता देंगे कि कैसे आपको पी डब्ल्यू एम की लाइन चेक करना है, लेकिन मल्टीमीटर से आप पी डब्ल्यू एम कैसे चेक करोगे ये आपको कोई भी नहीं बताएगा। इसके लिए आपको क्लास ही ज्वाइन करना पड़ेगा और आपको डिटेल में बताया जाएगा कि कैसे चेक करना है। ठीक है, सिर्फ पी डब्ल्यू एम, ये पी डब्ल्यू एम इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि इसको चेक करने का तरीका नहीं बताया जाता, लेकिन और भी काफ़ी सारी लाइंस होती है जिसको आपको डिटेल में समझना पड़ेगा कि कैसे चेक करना है, सीक्वेंस को समझना पड़ेगा, क्योंकि हवा में बातें नहीं होती रिपेयरिंग में। आप रिपेयर कर रहे हो मतलब आप उसको ट्रीटमेंट कर रहे हो, ऑपरेशन कर रहे हो। अब कोई एक्सपेंसिव फ़ोन है काफ़ी ज़्यादा, वहाँ पे आप सिर्फ तुक्के के बेस पे कि हो सकता है कि मैं ये करूँ तो रिपेयर हो जाए, सिर्फ इस बेस पे आप किसी भी आईसी को उठा करके नहीं लगा सकते ना, या रीबॉल नहीं कर सकते जब तक आपको प्रॉपर तरीका ना पता हो ट्रेसिंग का, फॉल्ट फाइंडिंग का, डायग्नोसिंग का। इससे पहले आप कुछ भी नहीं कर सकते। ठीक है, प्रॉपर तरीके से जितना समझोगे उतना आपके लिए बहुत अच्छा होगा। इसलिए ही मैंने फ़ीस कम किया है, one triple nine, seven thousand fees थी और वन ट्रिपल नाइन सिर्फ इसलिए ही किया गया है ताकि हर कोई कोर्स ज्वाइन कर सके। ठीक है, और सिलेबस में कोई भी कमी नहीं है। आप मेरा पुराना सिलेबस यूट्यूब पे रखा हुआ है सेवन थाउजेंड वाला, उसको देख लो, और वन ट्रिपल नाइन वाला वो भी देख लो, दोनों में कोई कमी नहीं है। टाइम ड्यूरेशन की कोई कमी नहीं है। तीस से चालीस दिन का हमेशा से था वही है, और हर दिन दो से तीन घंटे की क्लास लगती है। डिटेल में सीखना है तो समय देना ही पड़ेगा। और देखो टाइम पास तो एक घंटे की क्लास, आधे घंटे की क्लास हर कोई करा ही सकता है। दो घंटे की लाइव क्लास होगी रेगुलर।
ठीक है, यहाँ पर देख लो एलईडी एनोड और ये सिंक वाली लाइन है। सिंक मतलब कैथोड की लाइन है। ये एनोड जाता है, लाइट को जलाता है, लाइट जलने के बाद कैथोड की तरफ से वापस आता है और आईसी में जाता है। अब इस आईसी की वर्किंग कैसे होती है, अगर इस पे मैं वीडियो बनाऊंगा तो लगभग ये वीडियो एक घंटे का बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसको एक्सप्लेन करूंगा तो इसके साथ साथ मुझे ये वीएसएन और वीएसपी भी बताना पड़ेगा, ठीक है। अभी मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कनेक्टर की टेस्टिंग की बिना शील्ड निकाले प्रॉब्लम को कैसे फाइंड करेंगे। बहुत लोगों को पता होगा ये वीडियो, मतलब जो देख रहे होंगे, जो जानकार होंगे उनको पता ही होगा बहुत सारी चीज़ें, लेकिन ये उनके लिए है जो बिगनर हैं, जो फ्रेशर हैं, और एक इंट्रोडक्शन के तौर पे जो हमारा 1 जुलाई को जो कोर्स शुरू होगा उसके लिए भी एक इंट्रोडक्शन है कि आप सही डिसीजन लें, ठीक है। बाकी जो ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन करें और 3 दिन तक क्लास अटेंड करें। उसके बाद में अगर आपको लगता है कि क्लास वैल्यूएबल नहीं है, आप मैसेज करें, तुरंत आपकी फ़ीस रिफ़ंड हो जाएगी। 100% रिफ़ंड की गारंटी है, ठीक है। बस आपको ज्वाइन करना चाहिए ताकि आप ये सारी चीज़ें डिटेल में सीख सको, ठीक। यहाँ पे कैथोड की लाइन ये आपको चेक करना है, कैथोड देखो। अब आप ये सोचेंगे कि कितनी रीडिंग कहाँ पर आएगी, तो सिंपल सा है, डायोड वैल्यू चेक करो। यहाँ पे लिखा है सानवा, ठीक है, मल्टीमीटर का नाम है। अभी एक एग्जांपल बताता हूँ आपको कौन सा डायोड वैल्यू ज़्यादा चेक करना चाहिए, एक मिनट बताता हूँ। ये चालू होने देते हैं, इसके बाद देखो यहाँ पे कनेक्टर की रीडिंग नहीं मिली, ठीक है। ये डिस्प्ले का कनेक्टर है, इसकी रीडिंग इसने नहीं दिया कि यहाँ पे कितना यहाँ पर रीडिंग होगी। और किसी में मिलेगा क्या? यहाँ पे सब बोर्ड है और नहीं, यहाँ पर तो कोई ऑप्शन नहीं, ठीक है। <clears throat> नोट 5 प्रो में सिर्फ एक एग्जांपल के तौर पे मैं बता रहा हूँ। देखो यहाँ पर भी रीडिंग नहीं है, ठीक है। Note 5A diode value Sanwa, तो इस पेज में यहाँ पे आप देख सकते हैं रीडिंग मिल गई है, ठीक है। भले ये रिलेटेड मॉडल है, ठीक है, ये रीडिंग वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होगी, मैं जानता हूँ, लेकिन एक एग्जाम्पल के लिए आपको बताने के लिए कि इस तरह से आप यहाँ पे ट्रेसिंग कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे कि मीपी की लाइन है, शुरू में ही मैंने कहा था कि जितनी भी मीपी लाइन होगी, यहाँ पे जितनी भी मीपी की लाइन है सबकी रीडिंग सेम होगी। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल के तौर पे समझेंगे, जितनी मीपी लाइन है ये 268 है, 268 है, 268, 267, ठीक है, सेम ही रीडिंग है रिवर्स में। फॉरवर्ड में अगर मान लो यहाँ पे 1500 या 1600, सोलह, सोलह सौ मान लेते हैं, 1600 अगर रीडिंग आती है डायोड वैल्यू में, तो सभी में 1600 आनी चाहिए, इन जितनी भी ये लाइन है मीपी की, ठीक है। कम ज़्यादा हुआ तो 10-20 का कम ज़्यादा होगा, अगर 100 150 का 200 का कम ज़्यादा हुआ, डिफरेंस हुआ, तो वो जो लाइन है वहाँ पे प्रॉब्लम है। अगर आपको लगता है सीपीयू रीबॉल करना है तो करके देख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मैं पहले पूछ लूँ, आपके कोई टीचर होंगे उनसे पूछ सकते हैं, नीचे मेरा नंबर दिया है, आप इसमें संपर्क करके पूछना चाहते हैं मुझे भी पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप मैसेज करेंगे, मैं मैसेज देख करके अगर लगेगा सीपीयू रीबॉल करना है या जो भी मुझे लगेगा मैं आपको वो रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। बस आपको जो भी पूछना है प्रॉपर पूछें। अगर मैसेज करने में कोई दिक्कत लग रही है कि इतना लंबा मैसेज मैं कैसे लिखूं डिटेल में, तो वॉइस रिकॉर्ड करके भी भेज सकते हैं। फ़ोटो भेजना है, बोर्ड की कंडीशन भी दिखाएंगे, क्या क्या आपने चेक किया वो भी आप बताएंगे प्रॉपर, तभी क्वेश्चन करेंगे। क्योंकि देखो आप अगर क्वेश्चन अधूरा करोगे तो भी मैं रिप्लाई करूंगा, लेकिन मेरे रिप्लाई करने के बाद में फिर से आपको टेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि जो आपने नहीं बताया वो मैं पूछूंगा, आपका समय लगेगा, कस्टमर हो सकता है सेट वापस लेके चला जाए, तो फिर कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ, इसलिए डिटेल में पूछेंगे। यहाँ पर देखो नीचे तो मीपी की लाइन है, इजी है चेक करना, सभी कर लेते हैं मैक्सिमम लोग। इस तरफ देखो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट 1.8, ठीक है, उसके बाद आईडी की लाइन, आईडी की लाइन आईडी 0 आईडी 1, तो वहाँ पे भी दो आईडी थी 0 1, दोनों की रीडिंग यहाँ पे लगभग सिमिलर है, एक ही नंबर का फ़र्क है, वैसे ही वहाँ पर भी मिलेगी।
ठीक है, इस तरह से आप चेक करेंगे। अगर आपको वहाँ पे डायोड वैल्यू नहीं मिली तो आईडी की जो लाइन है दोनों लाइन में सेम रीडिंग। ये हुई पहली चीज़। R S T, L C D R S T, ठीक है, आर एस टी की लाइन में 364, पी डब्ल्यू एम की लाइन 0.0 एल। अब इस लाइन को मल्टीमीटर से आप कैसे चेक करोगे, ये थोड़ा सा भी सीक्रेट रहने देते हैं, ये क्लास का ही, क्लास में ही पढ़ाया जाता है। अगर आप इसको सीखना चाहते हैं, मतलब पूरी ट्रेसिंग सीखना चाहते हैं, पी डब्ल्यू एम तो सिर्फ एक पार्ट है, पूरी ट्रेसिंग अगर आप सीखना चाहते हैं, साइन वेव कैसे चेक करें मल्टीमीटर से, पी डब्ल्यू एम कैसे चेक करें, हर एक चीज़ सीखना चाहते हो तो क्लास ज्वाइन करो। और मेरी गारंटी है कि ये वन ट्रिपल नाइन वाली क्लास को आप अटेंड करने के बाद में काफ़ी अच्छे से काम कर पाओगे। यहाँ पे ए वी डबल ई और ए वी डी डी, जैसा कि मैंने इस वीडियो के शुरू में ही कहा था, पहले पेज में ही कहा था कि जो वी एस एन और वी एस पी है, वी एस एन को वोल्टेज सप्लाई नेगेटिव को, वी एस एन को वी एस एस से भी डिनोट किया जाता है, वी डबल ई से भी डिनोट किया जाता है। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल के तौर पे वी डबल ई आपको मिल गया, ठीक है। और ए वी डी डी या फिर वी सी सी और वी एस पी इसके लिए होता है। और यहाँ पे एल ई डी प्लस, ठीक है, एल ई डी प्लस का आपको सीधा सीधा मतलब समझ आ रहा है कि एल ई डी जो डिस्प्ले के अंदर एल ई डी होती है, बैकलाइट होती है, उसके लिए एल ई डी प्लस। अब यहाँ पे L E D two minus, L E D one minus लिखा है, इसका मतलब क्या है, ये कैथोड की लाइन है, सिंक वाली लाइन है। यहाँ पे ये जो सिंक की लाइन है, सिंक वन सिंक टू, ये वही लाइन है, ठीक है। इस प्रकार से आपको चेक करना है। अगर आप यही चीज़ स्कीमेटिक में जा कर के चेक करोगे, स्कीमेटिक में आपको रीडिंग नहीं मिलेगी, सिर्फ आपको लाइन का नाम पता चलेगा। बट हार्डवेयर सॉल्यूशन पे इतना भी आपको भरोसा नहीं करना है, क्योंकि हार्डवेयर सॉल्यूशन में भी काफ़ी सारी गलतियां होती है। जब आप क्लास अटेंड करेंगे तो हर मॉडल में आप देखेंगे कुछ ना कुछ हार्डवेयर सॉल्यूशन में, बिट मैप में, यहाँ तक कि स्कीमेटिक में भी गलतियां निकलेंगी, वो आप देखेंगे, ठीक है। अगर आपको स्कीमेटिक पढ़ने में दिक्कत जाती है तो थोड़ा समय आप दो अपने आप को सीखने में, और अच्छे से काम सीखो और बढ़िया से काम करो, ताकि जो भी सेट आपके पास बनने के लिए आता है आपको ये पता हो कि इसमें दिक्कत कहाँ पर है और क्या दिक्कत है।
अगर वो रिपेयर हो सकती है तो आप बिल्कुल कर पाएंगे। अगर सीपीयू इंटरनली शॉर्ट है, सीपीयू इंटरनली डैमेज है, लीकेज में है, ओपन हो चुका है, अगर वहाँ पे कुछ मॉडिफिकेशन के द्वारा बन सकता है तो आप बना सकते हैं। अगर नहीं बन सकता तब तो फिर रिटर्न वाली चीज़ होती है। लेकिन इसलिए कभी भी रिटर्न मत करो कि आपको समझ नहीं आया कि इसमें क्या दिक्कत है, कहाँ से चेक करें। अगर ऐसी कंडीशन है तो आप सीखो, काम को अच्छे से सीखो और आप सभी सीख पाएँ, इसलिए ही हमने कोर्स की फ़ीस वन ट्रिपल नाइन किया है, नहीं तो ये सेवन थाउजेंड की ही थी जो बैच हमारी चलती थी। ठीक है, तो एक जुलाई से अब बैच शुरू होगा। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिया नंबर मेरा है, इस पर आप संपर्क करें और अपनी सीट बुक कराएं। और जो भी आपकी क्वेरीज़ है, जो भी क्लास से रिलेटेड सवाल है, आप मुझे डायरेक्ट कॉल करके पूछ सकते हैं। ठीक है जी, यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत धन्यवाद और मैं आपसे मिलता हूँ क्लास में। अगर एक जुलाई के बाद आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो पंद्रह जुलाई की क्लास है, वो भी आप अटेंड कर सकते हैं। कोर्स की फ़ीस वही रहेगी वन ट्रिपल नाइन सभी के लिए। ठीक है, बाकी मैं मिलता हूँ क्लास में। ओके जी, थैंक यू।